हेलो ऑल, लास्ट वीडियो में हमने Essay writing का फॉर्मेट कैसा होना चाहिए और उसकी प्रैक्टिस कैसी करनी है, ये सब डिटेल में देखा था। आज हम इम्पोर्टेंट टॉपिक्स देखने वाले हैं। अगर आपने ये सारे एसेज एटलीस्ट एक बार लिखे तो आपकी बहुत प्रैक्टिस हो जाएगी और आपका नॉलेज भी बढ़ेगा। और आज की लीगल टर्म है होमिसाइड। मीनिंग और एग्जाम्पल हम एंड में देखेंगे। तो यहाँ पे मैंने सारे जनरल टॉपिक्स दिए हैं जो कि मैंने पास्ट ईयर पेपर का एनालिसिस करके नोट डाउन किए हैं। तो ये टॉपिक्स सारे स्टेट्स की कैंडिडेट्स के लिए बहुत यूजफुल है। और यहाँ पे आप सब जनरल टॉपिक्स देख सकते हो जो LAW के रिलेटेड है। कभी-कभी एक दो टॉपिक्स, जैसे कि आपको चॉइसेस होती है, तीन टॉपिक्स की चॉइस होगी या फिर चार टॉपिक्स भी हो सकते हैं, तो उसमें से एक दो टॉपिक्स करंट अफेयर्स से आएँगे, LAW के रिलेटेड ही होंगे, और एक दो टॉपिक्स जनरल हो सकते हैं, जैसे कि कॉन्स्टिट्यूशन के रिलेटेड कुछ हो सकता है। सारे टॉपिक्स बहुत इंपॉर्टेंट है, आपकी बहुत प्रैक्टिस होगी, नॉलेज बढ़ जाएगा। इसके अलावा भी कोई टॉपिक आता है तो भी आप लिख पाओगे, ऐसी आपकी पूरी प्रिपरेशन हो जाएगी। तो आप वन बाय वन इस लिस्ट को देख सकते हो और note down the topics and practice it. Practice कैसे करना है ये मैंने लास्ट वीडियो में बताया है। जो फॉर्मेट बताया है, इंट्रोडक्शन में क्या लिखना है, फिर उसके बाद मेन बॉडी में क्या-क्या इंक्लूड होना चाहिए और एंड कैसा करना है, कंक्लूड कैसा करना है, ये सब जो बताया है वो फॉलो करो। अगर आप उसके हिसाब से Essay writing की प्रैक्टिस करते हो तो आपको ही धीरे-धीरे ऐसे लगेगा कि आपके राइटिंग स्टाइल में इम्प्रूवमेंट हो रही है। You can check it from your teachers, friends, और उनका ओपिनियन भी आप ले सकते हो। और सबसे इम्पॉर्टेंट बात यह है कि पहले सिंपल टॉपिक्स चूज करो जिसके बारे में आपको नॉलेज है। सिंपल टॉपिक्स के बाद थोड़े कॉम्प्लिकेटेड और डिफिकल्ट टॉपिक्स पे जाओ, तो आपका कॉन्फिडेंस भी बढ़ेगा और राइटिंग स्टाइल भी इम्प्रूव होगी। अब हम होमिसाइड का मीनिंग देखते हैं। होमिसाइड मतलब सिंपल टर्म्स में हम मर्डर बोलते हैं। अगर एक इंसान दूसरे इंसान को मार देता है, पूरी तरह से जान से मार देता है, तो उसको हम मर्डर या फिर होमिसाइड भी बोल सकते हैं। So example, he was charged with homicide, मतलब उसके ऊपर कौन सा चार्ज लगा था? मर्डर का, होमिसाइड का। उसने किसी का तो मर्डर किया था इसलिए। सो दिस वाज इट। सारे टॉपिक्स को नोट डाउन करके सिस्टमैटिक तरीके से उसकी प्रैक्टिस करो। डेफिनेटली आपकी राइटिंग स्टाइल इंप्रूव होगी और आप ज़्यादा से ज़्यादा मार्क्स स्कोर कर पाओगे। Thank you.